अच्छी क्लास में PowerPoint के assignment number 5 हम करने जा रहे हैं इसमें हमको एक presentation create करना है और import करना है sound and video clip को ठीक है बहुत ही simple सा assignment है इसके लिए हमारे पास option होता है sound और video को import करने के लिए जैसे आप यह देख रहे होगे कि यहां पर हमारे पास एक presentation बना हुआ है मैं एक नया presentation create कर ले रहा हूँ कभी कभी होता ही है कि हमको presentation के साथ साथ यहां पर कुछ video clips भी दिखाने होते हैं तो उस video clips को जैसे मैं सबसे पहले presentation अपना दयार करता हूँ जिसमें छोटा सा मैं एक presentation बना लिया हूँ यहां पर यह एरो प्लेन है और इसके उपर कोई animation मैं लगा देता हूँ आपको बता है animation लगाने के लिए custom animation का use करते हैं और मैं motion path का use करते हैं और यहां पर मैंने animation तयार किया है यह जो animation है वो कुछ इस तरीके से plane को उड़ाएगा इसके लिए मुझे audio video clip यहां पर insert करनी होगी clear है तो इसके लिए जो steps है वो क्या होंगे सबसे पहले आप insert option में जाएंगे हमको यहां पर media clip दिख रही है यहां पर आप video clip insert कर सकते हैं इसके आप sound clip insert कर सकते हैं मैं यहां पर media clip insert करने के लिए click किया यहां पर हमारे पास computer में जो भी video clip है उसमें आप इसको browse करके select कर सकते हैं और यहां पर आपकी वीडियो क्लिफ वह इंसर्ट हो जायी ही यहां पर कुछ option नहीं की क्लिक करने पर वीडियो प्लेव कि आप लिए बांवा मैं दून आदी साथ animation को मैं with previous कर देता हूं ताकि वह एक साथ display हुआ के पास आप on click क्लिक न और बलकि with previous कर दीजिये दोनों साथ साथ में play होते रहे हैं जब मैं आप play कर नहीं जा रहा हूं आप देखेंगे कि यह एनिमेशन भी हुआ और साथ में वीडियो भी यहां पर डिस्प्ले हो रहा है कुछ चीजों को एक्स्प्लेइन करने के लिए वीडियो दिखाना काफी जरूरी होता है इसलिए वीडियो भी आप पाउर पॉइंट में ऑडियो वीडियो भी इंसर्ट कर सकते हैं यह आपका असाइन्मेंट नंबर फाइव था